Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग ठीक होंगे। आज मैं आप सभी के साथ bridal skin care routine share कर रही हूँ। बहुत ही सिंपल सा है, जैसे कि आप सब लोगों ने मुझे कमेंट्स किए थे। तो देखिए, सबसे पहले आपको ज़रूरत पड़ेगी खीरे की। यहाँ पे मैंने एक खीरा लिया है, मतलब इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लिए। आप एक इंच का टुकड़ा ले सकते हो और आपको छिलके समेत ही खीरा लेना है। यहाँ पे मैंने लिया है ये पुदीना। अगर आपके पास पुदीना नहीं है तो आप हरा धनिया भी ले सकते हो। यहाँ पे मैंने लिया है बनाना। तो देखिए, यहाँ पे जो आपको ये मेरा बनाना है थोड़ा सा काला नज़र आएगा क्योंकि ये एकदम पका हुआ है, आपको पका हुआ ही लेना है। इन सबको मैंने डाल दिया मिक्सी जार के अंदर और डालने के बाद हमें इसका एक स्मूथ पेस्ट बनाना है। तो देखिए, यहाँ पे मैंने इसका बना लिया एक स्मूथ पेस्ट। आपको इस तरीके से इसे बारीक पीसना है, तो मैंने पीस लिया। अब आपको निकालना है इसे एक बाउल के अंदर। तो मैं यहाँ पे निकाल लेती हूँ इस बाउल के अंदर। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसे किस तरीके से लगाना है और इसके अंदर क्या-क्या आपको डालना है। तो देखिए, सबसे पहला आपका स्टेप होना चाहिए, जब भी आप कोई भी face pack अपने चेहरे पे लगाते हो तो आपका जो चेहरा एकदम साफ़ सुथरा होना चाहिए। मेरा चेहरा पहले से ही धुला हुआ है। अब आप इसके अंदर क्या ऐड करें, तो देखिए यहाँ पे मैंने लिया है multani mitti powder. अगर आपके पास में multani mitti powder नहीं है या फिर आपकी स्किन को सूट नहीं करता तो आप इसकी जगह बेसन भी ले सकते हो आधा चम्मच। और अगर आपकी स्किन को बेसन सूट नहीं करता तो आप इसकी जगह ले सकते हो कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर अगर आपके पास में नहीं है तो मसूर की दाल का पाउडर आता है, आप उसका भी इसके अंदर डाल सकते हो और थोड़ी सी हल्दी भी डाल सकते हो, एक एक पिंच जिसे बोलते हैं, एक चुटकी मतलब। और ज़्यादा हल्दी पाउडर आपको नहीं डालना है क्योंकि फिर उसका पीलापन हमारे चेहरे पे दिखाई देता है, इसलिए आपको एक पिंच ही डालना है अगर आपकी स्किन को सूट करता है तो। तो देखिए, multani mitti powder डालने के बाद मैंने इसे अच्छे से मिला लिया और इन सबको मिलाना बहुत ज़रूरी होता है। और ये जब सारी चीज़ें अच्छे से मिलेंगी तभी इनका जो इफ़ेक्ट है आपको जल्दी देखने को मिलेगा। यहाँ पे मैंने लिए ब्रश और इसकी सहायता से मैं इसे अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से लगा लूँगी। आप चाहते हो तो अपने हाथों से भी लगा सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है। तो अगर आपके पास में ब्रश नहीं है तो। और देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, ये जो मैंने आप लोगों के साथ bridal skin care routine share किया है बहुत ही सिंपल सा है। जैसे कि आप सब लोगों ने मुझे ढेर सारे कमेंट्स करके बोला था कि मैम एकदम सिंपल सा हमें बताना क्योंकि हमारा इतना बजट नहीं है। तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको कुछ भी ऐसा नहीं बताया कि आपका बहुत ज़्यादा खर्चा होगा। खर्चा तो इसमें होगा आपका, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं होगा। तो कुछ सामान तो आपको आपकी किचन में ही मिल जाएगा और multani mitti powder आपको बाहर से लाना पड़ेगा। और multani mitti powder के लिए आप सब मुझे कमेंट्स करते हो कि मैम ये कहाँ पे मिलता है, कैसा मिलता है। तो देखिए आपको किसी भी जनरल स्टोर पे ये आसानी से मिल जाएगा, तो वहाँ से ले आएँ, या तो आप इसका जो स्टोन आता है वो ला सकते हो, तो उसे अच्छे से कूट के घर में भी पाउडर बना सकते हो, या फिर उसे थोड़ा सा लेके उसमें से टुकड़ा और उसे पानी में भिगो के रख दें तो वो बहुत ही स्मूथ उसका पेस्ट अपने आप अपने आप ही बन जाता है, मतलब अच्छे से फूल जाती है, गल जाती है और पाउडर बना के भी रख सकते हो। ठीक है, तो देखिए अब मैं आपको बताती हूँ इसे लगाने का तरीका कि आपको कितने दिन में लगाना है, कैसे लगाना है। तो देखिए अगर आप ब्राइडल हो, आपकी शादी होने वाली है, तो आप क्या करें, इसे आप डेली अपने चेहरे पे लगाएं।
और आप इसे नहाने से पहले लगाओगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि फिर थोड़े से ना हमारे बाल भी गंदे हो जाते हैं, जिससे आप अच्छे से अपनी सफाई कर लो। और इसे आपको 10 मिनट के लिए ही अपने चेहरे पे रखना है और 10 से 12 मिनट के लिए बस, इससे ज़्यादा नहीं रखना, क्योंकि आप डेली आपको डेली लगाना है इसलिए। तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से लगाना है। अब मैं आपको बताती हूँ इसे लगाने से आप आपको क्या क्या फ़ायदे होंगे। तो देखिए मैंने इसे आपको सिर्फ अपने चेहरे पे ही लगा के दिखाया और अपने नेक पे लगा लूँगी। आपको इसे अपने फुल बॉडी, आपकी फुल बॉडी के लिए है। अगर आप लगाना चाहती हो तो अपने हाथों पे भी लगा सकती हो, अपनी नेक पे भी लगा सकती हो, मतलब कहीं पर भी आप इसे लगा सकती हो। ये फुल बॉडी के लिए है। और इसे लगाने के आपको क्या क्या फ़ायदे होंगे तो देखिए अगर आप जो मैंने यहाँ पे पुदीना लिया है वो आपके अगर होता है ना कि हमारे चेहरे पे ब्राउन स्पॉट आ जाते हैं, ब्राउन कलर के भूरे भूरे तिल दिखाई देते हैं, तो उनको लाइट करने में ये काफ़ी ज़्यादा आपकी हेल्प करेगा। जो मैंने यहाँ पे बनाना डाला है, बनाना आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा। जो मैंने multani mitti powder डाला है ये आपकी स्किन को फेयर करने में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो इसलिए ये सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर डाली हैं और आपकी कमेंट्स को नज़र में रखते हुए, जैसे कि आप सब लोगों ने ढेर सारे कमेंट्स करके मुझे बोला था इसलिए। और देखिए इसे लगाने के बाद 10 मिनट लगाने के बाद आपको नहा लेना है। और अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप मुझे ये भी कमेंट्स करते हो कि मैं मॉर्निंग में मेरे पास टाइम नहीं है तो मैं इसे किस टाइम लगाऊं, तो देखिए आप इसे नाइट में भी लगा सकते हो या फिर दिन में जब भी आपके पास टाइम मिले आप तब इस पैक को लगा सकते हो। मैंने लगा लिया। अब लगाने के बाद आपको कम से कम दस मिनट के लिए इसे छोड़ देना। जब आपको ऐसा लगे कि दस मिनट के बाद ये थोड़ा सा ड्राई हो गया है तब आपको क्या करना है, हल्के हाथों से मसाज करते हुए इस पैक को आपको निकालना मेरी तरह जैसे मैं निकाल रही हूँ। इस तरीके से निकालोगे तो ये इसका जो रिजल्ट है आपको जल्दी और अच्छा देखने को मिलेगा। आपके चेहरे पर डार्क स्पॉट है वो भी धीरे धीरे साफ़ होने लगेंगे, आपकी स्किन फेयर होने लगेगी, आपकी स्किन की जो रंगत है निखरने लगेगी। और अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुकी है, और मैंने बहुत सारे कमेंट्स मेरी पिछली वीडियोस पर ये देखे थे कि मैम मेरी जो स्किन है पहले तो मेरा जो कलर था काफ़ी अच्छा था, लेकिन अब मेरी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो चुकी है। तो देखिए इससे आपकी जो स्किन है रिपेयर होने लगेगी और आपकी स्किन में एक अलग ही चमक आने लगेगी। और हाँ, सबसे ज़रूरी होती है डाइट। आप सब कुछ कर लीजिए, अगर आप डाइट अच्छी नहीं लोगे तो उसका रिजल्ट आपको बिल्कुल भी अच्छा दिखाई नहीं देगा। आप चाहती हो कि आप कुछ भी अपने चेहरे पे लगाएं उसका रिजल्ट आपको हंड्रेड परसेंट मिले, तो इसके लिए आपको अच्छी डाइट लेनी है, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है। तो देखिए यहाँ पे मसाज मेरी कंप्लीट हो चुकी है और मसाज करने के बाद मैंने अपने चेहरे को ठंडे पानी से धो लिया। ठंडे पानी से धोने के बाद आपको क्या करना है, अगर आपकी स्किन को एलोवेरा सूट करता है तो इसे लेके और अपने पूरे चेहरे की कम से कम एक या दो मिनट के लिए मसाज करें। अगर ये आपकी स्किन को सूट नहीं करता तो आप इसकी जगह क्या कहते हैं अपनी नाइट क्रीम ले सकते हो अगर आप नाइट में लगा रहे हो, या फिर अपनी कोई भी डे क्रीम ले सकते हो, या फिर cucumber जेल ले सकते हो। और जो मैंने लिया है ये ग्रीन लीफ का है, cucumber और एलोवेरा दोनों ही इसके अंदर मिक्स हैं। और रेनी सीजन में मैं इसी को ज़्यादा लगाना पसंद करती हूँ, तो इसलिए मैं ज़्यादा इसे लगाती हूँ। और इसे लगाने के बाद आपको हल्के हाथों से मसाज करनी है।
इस तरीके से। तो देखिए इससे क्या होगा, आपकी जो स्किन है एकदम स्मूथ बनी रहेगी और आपकी स्किन ड्राई बिल्कुल भी नहीं होगी। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, जो पैक है इसके अंदर आप कोई भी ऑयल भी डाल सकते हो, आधा चम्मच या फिर एक चौथाई चम्मच ऑलिव ऑयल डाल सकते हो, बादाम का तेल डाल सकते हो, या फिर वर्जिन कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हो, विटामिन ई कैप्सूल भी डाल सकते हो, मतलब कुछ भी डाल सकते हो जो आपकी स्किन को सूट करे। अब देखिए ये है मेरा लास्ट स्टेप, ये आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। इसमें मैंने क्या लिया है, एक गरम सॉरी एक गिलास गर्म दूध का लिया है मैंने, और ये आपको पीना है, या तो नाइट में पीना है जब आप सोने के लिए जाते हो, या फिर आपको मॉर्निंग में खाली पेट पीना है, दिन में आपको नहीं पीना है, ठीक है ना। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, मॉर्निंग में खाली पेट या फिर नाइट में सोते समय। तो देखिए एक गिलास गर्म दूध में मैंने एक चौथाई चम्मच डाली है यहाँ पे हल्दी पाउडर, और ये कस्तूरी हल्दी है। आप चाहो तो नॉर्मल हल्दी जो हमारी किचन में होती है आप वो भी ले सकते हो। लेने के बाद अच्छे से मिक्स इसे सॉरी मिक्स करना है, मिलाना है, और इसे आपको घूंट घूंट करके पी लेना है, ठीक है। नाइट में पियोगे तो आपको बहुत ही अच्छी इससे नींद आएगी, और मॉर्निंग में पियोगे खाली पेट का, अगर खाली पेट पियोगे तब इसका रिजल्ट आपको ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा। तो चलिए आप लोगों की कहने पर, आप लोगों की रिक्वेस्ट पर मैंने आपको कितना अच्छा bridal skin care routine आप लोगों के साथ शेयर किया है, आपको बताया है। तो इसी बात पे सबसे पहले लाइक कर दीजिएगा। अगर आपने, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, मेरे व्लॉग्स ज़रूर देखना। सेकंड चैनल का लिंक दे दूँगी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो वीडियो पसंद आने पर लाइक शेयर ज़रूर करना। Okay bye, take care, love you, bye.